Assalamalikum everyone, Kisy hain aap sab log? आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Arabic Madghut Rice की रेसिपी। बहुत आसान है इसको बनाना, इसको ऑथेंटिक तरीके से बनाएंगे तो ये और आसान हो जाता है, जो कि ये बनती है Pressure Cooker में। तो चलें इसकी रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। ऑथेंटिकली madghout rice जो है Pressure Cooker में ही बनते हैं। तो यहाँ मैंने Pressure Cooker में आधा कप तेल डाल दिया है और जब तेल थोड़ा गर्म हो गया तो उसके अंदर मैंने एक लार्ज साइज़ की प्याज को बारीक स्लाइस करके इसके अंदर डाला है। प्याज को हल्का सा हम गुलाबी करेंगे और इसका इसमें डालेंगे थोड़े से होल स्पाइसेस। तो यहाँ पे मैंने तेज़पात, दालचीनी, हरी इलायची और काली मिर्च डाल दी है। इंग्रेडिएंट्स की सारी लिस्ट आपको जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। प्याज और गरम मसाले को हमने बस थोड़ा से ही फ्राई करना है, प्याज को हमने सुनहरा नहीं करना है। तो बस एक से दो मिनट ही इसको फ्राई करेंगे ताकि मसालों की खूबसूरत सी खुशबू निकल आए और प्याज हल्की सी मुलायम हो जाए। तो इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ चिकन। ये मैंने चिकन लेग्स लिए हैं, वज़न में देखेंगे तो ये 900 ग्राम्स के करीब ही चिकन है और ये मैंने विद स्किन लिया है। आप चाहें तो इसको विदाउट स्किन भी ले सकते हैं और अगर आपको छोटे पीसेस रखने हैं तो आप वैसे भी रख सकते हैं। मैं क्योंकि ऑथेंटिक रेसिपी की तरह बना रही हूँ इसलिए मैंने इसको इसी तरह बड़े साइज़ में लिया है। चिकन को प्याज और गरम मसाले के साथ दो से तीन मिनट हम भून लेंगे और जब तक इसका थोड़ा सा कलर चेंज नहीं हो जाता। और जब कलर चेंज हो जाएगा तो इसके अंदर हम डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। तो ये मैंने एक टेबलस्पून के करीब लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है और लहसुन अदरक के साथ भी हम इसको दो से तीन मिनट और फ्राई कर लेंगे। लहसुन अदरक को मैंने चिकन के साथ पाँच मिनट बहुत अच्छे से भून लिया है। अब डाल रही हूँ इसमें मैं तीन सूखे नींबू। अगर आपके पास सूखे नींबू नहीं है तो आप एक बड़े साइज़ के नींबू का रस निकाल कर उसके सिर्फ छिलके इसमें डाल दीजिए, तब भी आपको अच्छा फ्लेवर मिल जाएगा। और साथ में डाल रही हूँ यहाँ पे मैं एक बड़े साइज़ का टमाटर जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है और पांच हरी मिर्चें डाली हैं। ये तीखी वाली हरी मिर्च है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से जो है इसमें कम पड़ती है, एक दो हरी मिर्च कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को भी हम चिकन के साथ बहुत अच्छे से मिक्स करके इसको मज़ीद दो से तीन मिनट और भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें जाएगा चिकन स्टॉक का एक क्यूब, वो मैंने खोल के डाल दिया इसके अंदर। और साथ में इसमें जाएगा टोमेटो पेस्ट। अगर आपके पास बाज़ार वाला टोमेटो पेस्ट नहीं है तो फिर आप एक मीडियम साइज़ का टमाटर चॉप करके जब हमने पहला वाला टमाटर डाला था उसके साथ आप एक्स्ट्रा टमाटर डाल दीजिएगा। और इन सब चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और मज़ीद एक से दो मिनट इसको फ्राई कर लेंगे। तो चिकन को ऑलमोस्ट दस मिनट हो गए हैं भुनते हुए। अब सूखे मसाले डालेंगे। तो मैंने यहाँ एक टीस्पून भर के डाला धनिया पाउडर, आधा टीस्पून डाला है मैंने इसमें हल्दी पाउडर और ज़ीरा पाउडर जाएगा इसमें ज़्यादा, तकरीबन दो टीस्पून के करीब। इस ऑथेंटिक रेसिपी में मदगूत चावल में मिर्च नहीं, लाल मिर्च नहीं डलती है, लेकिन अगर आप स्पाइसी खाना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं इसमें एक टीस्पून या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से। सारे मसालों को चिकन में अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसको मज़ीद एक से दो मिनट ही और भूनना है। नमक शामिल करेंगे टेस्ट के हिसाब से। मैंने यहाँ वन टीस्पून डाला है क्योंकि हमने चिकन स्टॉक भी डाला है, उसमें भी थोड़ा नमक होता है। इस ग्लास से मैंने चावल नापे थे, तीन ग्लास चावल हैं। वेट में देखेंगे तो वो सेवन फिफ्टी ग्राम्स के करीब चावल हैं। तो तीन कप चावल हैं तो पानी भी हम तीन कप ही डालेंगे चिकन के अंदर। क्योंकि हम कुकर में चावल बना रहे हैं तो पानी का मेजरमेंट का ध्यान बहुत रखिएगा, तभी चावल खिले खिले बनेंगे, वरना बहुत ज़्यादा स्टिकी बन जाएंगे। पानी और चिकन को अच्छे से हम एक बार हल्के हाथ से मिक्स कर देंगे। अब जो है आपने बहुत ध्यान से हमने चिकन को पकाना है।
कुकर की लिड लगाएंगे और इसको मीडियम फ्लेम पे इसका प्रेशर बनने देंगे और जब इसमें प्रेशर बन जाएगा, देखिए हल्की सी स्टीम बन गई है, इस पॉइंट पे हम फ्लेम को कर देंगे लो और लो फ्लेम पे इसको हम पाँच मिनट तक कुक करेंगे। पाँच मिनट घड़ी में देखने के बाद इसकी आप गैस को बंद कर दीजिए और इसका फिर हम प्रेशर ख़ुद से निकालेंगे। तो इस तरीके से चिकन जो है हाफ डन होगा, क्योंकि अभी हमने चिकन को चावल के साथ भी आगे पकाना है। तो मैंने आ, सारा स्टीम निकाल दिया है कुकर में से और देखिए पानी अभी भी कैसे उबल रहा है और सालन देखने में कितना मज़ेदार लग रहा है। अब इसके अंदर हम डालेंगे चावल जो मैंने एक घंटा भिगोया था। ये सेला चावल मैंने लिए थे। ऑथेंटिक रेसिपी बना रही हूँ मैं, तो ऑथेंटिक रेसिपी में सेला चावल ही यूज़ होते हैं। आप चाहें तो बासमती चावल भी यूज़ कर सकते हैं, मगर बासमती चावल सिर्फ आधा घंटा आपने भिगोना है। ये सेला चावल है तो मैंने एक घंटा भिगोए। तीन कप चावल थे ये और वज़न में साढ़े सात सौ ग्राम के करीब चावल हैं। तो हल्के हाथों से हमने चावल को, चिकन और पानी को अच्छे से मिक्स कर देना है। नमक चख लेंगे, जितना भी कम लगेगा आपको उसके हिसाब से अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें एडजस्ट कर लीजिए। मैं तकरीबन जो है इसमें एक बड़ा खाने का चम्मच इसमें वन टेबल स्पून के करीब इसमें बढ़ा रही हूँ। इसको वापस हमें उसी तरीके से पकाना है जैसे कि हमने चिकन को पकाया था कि मीडियम टू हाई फ्लेम पे हम एक विसल आने का वेट करेंगे, उसके बाद गैस को स्लो कर देंगे और ठीक पाँच मिनट बाद हम गैस को बंद करके इसका स्टीम निकाल देंगे। और स्टीम निकालने के बाद इसको पाँच मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि चावल जो है सेटल हो जाएं। उससे पहले कुकर नहीं खोलेंगे, उसके बाद ही खोलेंगे। और ये मैंने पाँच मिनट चावलों को सेटल होने दिया, उसके बाद कुकर खोला है और बहुत ही मज़े की खुशबू इसमें से निकली है। और चावल देखें, एक एक दाना चावल का अलग है। टाइमिंग्स का ख्याल रखेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया है, तो चावल बिल्कुल एक एक दाना अलग फरेरा बनेगा बिल्कुल। इसको मैं आपको जो है एक स्पून की हेल्प से भी मिक्स करके दिखाती हूँ। देखिए कितना परफेक्ट जो है ये चावल बने हैं। ना तो चिकन का पीस कोई टूटा है और ना चावल अंडर कुक्ड या ओवर कुक्ड हैं। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही मज़ेदार ये रेसिपी बन के तैयार होती है, क्योंकि ऑथेंटिकली ये रेसिपी Pressure Cooker में ही बनती है। तो अगर आप टाइमिंग का ध्यान रखेंगे तो ये रेसिपी बहुत आसान होती है बनाना। और ये चिकन का पीस देखें किस तरीके से परफेक्टली डन हुआ है। तो चलिए मैं इसको डिश आउट करती हूँ, फिर मैं आपको इसको दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारे बहुत ही मज़ेदार से chicken madghut rice बनके तैयार हैं। ऑथेंटिक रेसिपी है, इसको ऐसे ही ट्राई कीजिएगा। और साथ में मैंने इसमें सर्व की थी मंदी की चटनी, ये ऑलरेडी मैंने वीडियो चैनल पे अपलोड कर दी है, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये साथ में ज़रूर बनाइएगा तो आपकी इस डिश के चार चांद लग जाएंगे। बहुत आसान है इसे बनाना, जैसे कि आपने देखा। तो इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगर पसंद आए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं एक और मज़ेदार सी नेक्स्ट वीडियो में। टिल then बनाते रहिए zaika mazedaar.